paper leak का मामला इस वक्त पूरे देश में एक बड़ा विषय है और बात केवल नीट परीक्षा की नहीं है, बल्कि बात उत्तर प्रदेश की paper leak की भी है, जिसमें बड़े बड़ों के नाम सामने आ रहे हैं। आपको बता दें, यूपी paper leak मामले में उत्तर प्रदेश में पुलिस भर्ती और रेलवे भर्ती परीक्षा में जो paper leak हुआ उस पर बड़ा एक्शन लेते हुए यूपी सरकार में मंत्री ओम प्रकाश राजभर के करीबी विधायक पर, यानी कि बेदी राम और संजय निषाद की पार्टी के विधायक विपुल दुबे के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया गया है और तारीख भी बता दी गई है कि 26 तारीख से पहले पहले आप इन्हें कोर्ट में प्रोड्यूस करें, 26 जुलाई से पहले पहले। आपको याद होगा एक खबर हाल के दिनों में आई थी जब ओम प्रकाश राजभर को बाकायदा दिल्ली बुलाया गया था और यहां पर दिल्ली दरबार से फटकार भी लगी थी। ये बताया गया था कि किस तरीके से आपके जो सहयोगी हैं वो अब आपके लिए मुसीबत बन रहे हैं और ये सवाल बीजेपी के लिए भी है कि क्या उनके भी सहयोगी इस वक्त उनके लिए लायबिलिटी बन रहे हैं। ओम प्रकाश राजभर की तस्वीरें इस वक्त आपके सामने। ओम प्रकाश राजभर की भी मुश्किलें इस वक्त बड़ी बढ़ी हुई हैं। एक तरफ पहले तो उनके बेटे के चुनाव हारने की खबर, उसके बाद उनके सहयोगी का नाम इसमें सामने आने की बात, विधायक हैं और paper leak मामले में एक्शन लिया जा रहा है। ये वाकई में बड़ी शर्मिंदगी की बात है कि कैसे बड़े-बड़े नेता जो हैं NEXUS में शामिल होते हैं। ये माफिया और विधायकों का जो NEXUS होता है वो देश के लोगों के साथ कैसे खिलवाड़ करता है, भविष्य के साथ कैसे खिलवाड़ करता है। इस पर आ, आ, समीर जी, नॉन बेलेबल वारंट 18 लोगों के खिलाफ जारी किया गया है और सीधा-सीधा दो विधायकों का नाम इसमें सामने आ रहा है।
देखिए, बिल्कुल, ओम प्रकाश राजभर तो वो नेता है जो ये क्लेम करते थे कि वो सरकार बना सकते हैं, गिरा सकते हैं, जिसको चाहे चुनाव जितवा सकते हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ जाएंगे तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, अखिलेश के जाए, जाएंगे तो अखिलेश की सरकार बनेगी। किंग मेकर की भूमिका में अपने आप को देखते थे। आज ओम प्रकाश राजभर की ये स्थिति हो गई है कि अपने बेटे को चुनाव नहीं जितवा पाते हैं और उसके बाद उनके विधायक paper leak के मामले में विधायक वारंट जारी हो गया है। मुझे लग रहा है ओम प्रकाश राजभर से भारतीय जनता पार्टी को पीछा छुड़ा लेना चाहिए। राजभर किसी काम के नहीं है, भारतीय जनता पार्टी के लिए बोझ है वो। जिस समाज के नाम पर भारतीय जनता पार्टी उनको अपने साथ लेकर आई थी कि उनके वोट उन्हें मिलेंगे, वो लोकसभा चुनाव में भी जीत गया, दिख गया है कि वो कितनी बड़ी लायबिलिटी भारतीय जनता पार्टी के बन रहे हैं। और जिस तरीके से उनका विधायक आया है, अभी तक मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी का उसको लेकर कोई बहुत कड़ा संदेश राजभर को नहीं गया है, सार्वजनिक बयान भी नहीं आया। राजभर को भी इस संदर्भ में बयान देना चाहिए और अपने विधायक को तत्काल पार्टी से निकालना चाहिए। मुझे लग रहा है राजभर नहीं निकालेंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी से अगर जुड़े रहेंगे तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए मुझे लग रहा है एक दाग रहेगा कि आप ऐसे व्यक्ति को अपने साथ गठबंधन में लेकर चल रहे हो जिसका विधायक पार्टी नीट के paper leak में शामिल है, असामाजिक गतिविधियों में शामिल है। अभी तो उपचुनाव आने वाले हैं दस सीटों पे उत्तर प्रदेश के अंदर, उसके बाद कुछ समय बाद विधानसभा चुनाव भी आएंगे। तो मुझे लग रहा है भारतीय जनता पार्टी को इसमें बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। विपक्ष भारतीय जनता पार्टी को राजभर के नाम पर या निषाद के नाम पर कटघरे में खड़ा करे। योगी आदित्यनाथ की जो छवि बनी हुई एक कुशल प्रशासक की, बेहद ईमानदार प्रशासक की, मुझे लग रहा है राजभर जैसे उनके जो विधायक है इस तरीके से काम कर कर योगी की सरकार पर एक दाग लगाने का काम कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ऐसे लोगों से जितने जल्दी पीछा छुड़ा ले उतना भारतीय जनता पार्टी के लिए अच्छा होगा।
ये मतलब पीछा ही छुड़ा देना है अवधेश जी, ये क्या बीजेपी के लिए वाकई में एक टेंशन भी है और एक लायबिलिटी है? योगी सरकार की छवि के बारे में जो अभी सुमीर जी ने कहा कि योगी आदित्यनाथ की एक छवि एक तो हार्ड टास्क मास्टर की है, ऑनेस्टी की है कि इनके जैसा ऑनेस्ट मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश को अभी तक नहीं मिला, इतना ऑनेस्ट मुख्यमंत्री, और उनके सहयोगियों के ऊपर ही इतने बड़े बड़े गंभीर आरोप। अखिलेश यादव के पास तो सुनहरा मौका है आरोप लगाने का।
नहीं तो इसमें हैरत की क्या बात है? क्या योगी आदित्यनाथ जी को, उत्तर प्रदेश के भाजपा के प्रमुख नेताओं को ओम प्रकाश राजभर के बारे में पता नहीं था? एक निहायत ही मुंहफट, उदंड और व्यवहार में एक अनैतिक व्यक्ति, वो सबको मालूम है कि उनके पॉलिटिक्स क्या है। अगर ओम प्रकाश राजभर में इतनी ही शक्ति थी तो जोगी जी ने उसको अपने मंत्रिमंडल से क्यों बर्खास्त किया था? उन्होंने तो बर्खास्त कर दिया था, उसको बाहर कर दिया था। उसके बाद वो अपना बोलते रहते थे, समाजवादी पार्टी के साथ गए, समाजवादी पार्टी में भी वो कोई योगदान नहीं कर सके वहां भी। तो भारतीय जनता पार्टी को पता नहीं, इस चुनाव में तो मुझे बहुत हैरत हुई थी इस चुनाव के पहले कि किन किन लोगों के साथ क्यों गठबंधन कर रहे हैं, जिसका कोई कारण बहुत तार्किक नजर नहीं आता था कि ये बहुत ज्यादा वोट में ऐड नहीं करेंगे, ये वातावरण को उस ढंग से बीजेपी के पक्ष में पॉजिटिव नहीं बना सकते हैं, ये बल्कि बीजेपी का लाभ उठा करके अपना राजनीतिक स्वार्थ और अपना निहित स्वार्थ पूरा करेंगे और आगे अपने बयानों से, कामों से समस्याएं पैदा करेंगे। ये सब लोग जान रहे थे, इसके बावजूद आपने उसको गठबंधन में लिया है तो उसके परिणाम भुगतने पड़ेंगे। ये राजनीति में ओम प्रकाश राजभर या बाकी इनके साथी कोई जन सेवा के लिए नहीं आए हैं। भारतीय जनता पार्टी एक भारत की दृष्टि से एक बड़े लक्ष्य के लिए काम करने वाली पार्टी है। उस, उस, उसको एक बड़े लक्ष्य की दृष्टि से तो गठबंधन भी ऐसा होना चाहिए ना कि थोड़े बहुत उस लक्ष्य के अनुरूप दिखाई दे या जिसको बदला जाए। अब कितनी शर्मनाक बात है कि जिस पार्टी, जो जो विधायक इस समय भारतीय जनता पार्टी का सहयोगी हो सकता है, वो विधायक paper leak मामले में, नीट मामले में, जिसमें पूरा विपक्ष सरकार पर हमलावर है, देश के नौजवान सरकार के खिलाफ है, लोगों को लगता है कि इस सरकार वो उस पर आपको कार्रवाई करनी पड़ रही है, तो आपने खुद लिया है।
ठीक
आज उसको हटा भी देंगे तब भी यह प्रश्न रहेगा, लेकिन जितनी जल्दी आप जितनी जल्दी आप मुक्ति पाएंगे उतना बेहतर होगा।
कि लिया क्यों था, कि लिया क्यों था? हर्षवर्धन जी, हर्षवर्धन जी,
नहीं देखिए, इसके दो हिस्से हैं और कई बार होता क्या है कि सामान्यीकरण हो जाता है। अब अगर राजभर जी की पार्टी या निषाद जी की पार्टी, उनसे जुड़े विधायक जी लोग वो paper leak में शामिल हैं और नहीं पकड़े गए तो ये किसकी जिम्मेदारी है? ये तो सरकार की जिम्मेदारी है ना। इसमें गठजोड़ का मसला कहां से आ गया?
और ओम प्रकाश राजभर, संजय निषाद अगर आज दूसरे पाले में होते तो क्या होता, जरा सोचिए। भारतीय जनता पार्टी साफ होने की तरफ चली जाती कि नहीं चली जाती? और जो दो चार सीटें हैं वो भी हार जाती है या नहीं हार जाती? सवाल यहाँ यह नहीं है कि राजनीतिक समीकरण के साथ अगर आप इस तरह के एडमिनिस्ट्रेशन बिल्कुल डिफरेंट चीज है, ये जिसको कहते हैं ना कि डिफरेंट बॉल गेम है।
सॉरी हर्षवर्धन जी, मैं आपको बीच में इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन अभी आपने कहा कि फिर ऐसे में हार जाने की परिस्थिति भी आती, आप बीजेपी की कह रहे थे, लेकिन ओम प्रकाश राजभर तो अगर यूं ही अगर हम उनकी इवैल्यूएशन करें ताकत की, तो वो तो अपने बेटे को भी नहीं जिता पाए।
हाँ हाँ बिल्कुल, मैं यही कह रहा हूं, एक चुनाव में किसी के हार जाने या जीत जाने से नहीं होता। क्या राजभर मत, निषाद मत उनके साथ नहीं है? अनुप्रिया पटेल, जिन पटेलों की एक तरह से कहें कि सबसे बड़ी नेता अपने आप को कहती हैं, उनके बहुत से लोग 19 और 22 में भी पटेलों ने वोट नहीं दिया, दूसरी सीट पर चले गए। और मैं तो कहता हूं कि क्या बलिया में ब्राह्मणों ने नहीं वोट दिया सनातन पांडे को? उन्होंने भी तो वोट दिया होगा। आपके पास बहुतायत ब्राह्मण वोट आता है इसलिए आप कहते नहीं। क्या लखनऊ में, लखनऊ पूर्वी सीट पर राजपूतों ने नहीं वोट दिया कांग्रेस के प्रत्याशी को? क्या रायबरेली अमेठी ने में ब्राह्मण नहीं चला गया कांग्रेस के साथ? क्या बांदा में नहीं चला गया? मुझे लगता है कि जब हम ये बात करते हैं तो ये ध्यान में रखना चाहिए, जब कोई सोशल कोएलिशन या कास्ट कॉम्बिनेशन बनता है तो तुरंत उसका नफा नुकसान नहीं होता। ये ओम प्रकाश राजभर का व्यवहार, उनकी पार्टी के विधायक paper leak, उस पर कार्रवाई कीजिए ना, उसका राजनीतिक जोड़ तोड़ से मतलब नहीं है। आपकी सरकार में आपकी पार्टी का विधायक, आपका सहयोगी विधायक अगर paper leak में है तो उसके खिलाफ पहले कार्रवाई क्यों नहीं हुई? क्यों अभी अदालत से गैर जमानती वारंट जाने की नौबत आई है? ये तो समय से जाना चाहिए था ना, पहले ही उसकी गिरफ्तारी हो चुकी होनी चाहिए थी, फिर वो अदालत में जाता तब पता चलता कि जमानत होगी या नहीं हुई। मैं ये कह रहा हूं दोनों अलग अलग चीजें हैं, दोनों को एक साथ करेंगे तो शायद कोई भी एक क्लियर पिक्चर नहीं दिख पाएगी।
ये
नहीं, थोड़ा एक लाइन में थोड़ा इनसे असहमत हूं। ओम संजय निषाद का तो फिर भी समझ में आता है, ओम प्रकाश राजभर का, मैं हर्षवर्धन जी भी उस क्षेत्र में गए होंगे, इतनी हैसियत नहीं है, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का 0.12% वोट ऐड कर सकते हैं, उससे बहुत जीत हार में अंतर नहीं पड़ता है। केवल इसलिए कि विपक्ष के साथ ये नहीं रहे, इसकी दृष्टि से ये ये गठबंधन किए गए थे। उसका ना तो वातावरण बनाने में कोई योगदान है, ना वोट में कोई बहुत बड़ा योगदान है। और उत्तर प्रदेश के प्रमुख नेताओं को पता था, उनके बावजूद 2019 का चुनाव बीजेपी कितने शानदार तरीके से जीती थी। तो वो उस रूप में अगर आप कहते हैं तो मैं तो इससे सहमत नहीं हो सकता हूं। ये धरातली सच भी नहीं है। वो बिल्कुल बढ़, उस, उसको संभालना, उसके बयान को झेलना, उसके काम को झेलना, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए उस सामाजिक समीकरण से ज्यादा महंगा साबित हुआ है और आगे भी ज्यादा महंगा साबित होगा। वो जिसके साथ जाएंगे उसके लिए वो समस्या पैदा कर सकता है व्यक्ति।
नहीं, अभी जो अखिलेश यादव या जितने विपक्ष के नेता हैं वो उत्तर प्रदेश सरकार पर आरोप क्या लगाते हैं? ओम जी, ये तो आरोप लगाते हैं कि आप बेरोजगारी दूर नहीं कर पाए, आप नौकरियां नहीं दे पाए, नौकरियों के अंदर भी घोटाला हो गया, तो ये तमाम खबरें वाकई में ये तो कमजोर कड़ी है।
मीनाक्षी जी, बिल्कुल राजनीति से थोड़ा सा परे मान के इस मुद्दे को देखना चाहिए। बहुत संवेदनशील मुद्दा है। आप कभी बात कीजिए, इंटरैक्ट कीजिए उन बच्चों से ना जो पूरी शिद्दत से, पूरे मेहनत से, पूरे परिश्रम से, पूरे लगन से, निष्ठा से अपनी तैयारी कर रहे हैं, जो बहुत गरीब पृष्ठभूमि के होने के बावजूद इस उम्मीद में कि अगर वो पंद्रह घंटे सोलह घंटे लगातार परिश्रम करके अच्छी तैयारी कर रहे हैं तो एक दिन उनको अपना मुकाम मिल जाएगा, स्थान मिल जाएगा। ऐसे बच्चों की मानसिकता पे क्या प्रभाव पड़ता है, इस लिहाज से इस संवेदनशील हिस्से को देखने की जरूरत है। विधायक आप ही आप चला रहे थे, एक कैप्शन आपके यहाँ चल रहा था, MLA-माफिया NEXUS NEXUS और विद्यार्थियों के संकट में विद्यार्थियों का फ्यूचर, कुछ इस तरह का चल रहा था।
NEXUS,
वास्तव में उस लिहाज से इसको देखने की जरूरत है। राजनीति से ऊपर की चीज है, चाहे वो कोई भी हो, हजारों हजार लाखों बच्चों के, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ ये बात बिल्कुल ठीक है, आज से थोड़ी ना ये NEXUS चल रहा होगा, ये जब उधर थे तब भी NEXUS चल रहा होगा।
अरे 2014 में 2014 में दर्ज है बेदीराम के ऊपर paper leak का ही मामला,
जी।
दर्ज है, सत्रह से भाजपा की सरकार है, बाईस से भाजपा की सरकार है, और अभी भी जिस मामले में paper leak में हुआ उसमें क्या अभी तक गिरफ्तारी हो पाई?
आठ मामले दर्ज हैं, आठ मामले
नहीं हुई ना। सवाल तो यही है। ये दोनों चीजें मैं इसीलिए कह रहा हूं कि अलग अलग करके देखना चाहिए। paper leak जैसे संवेदनशील मामले में अगर सरकारें निराश करती हैं तो बहुत, मतलब इसको कहते हैं ना कि उन छात्रों के साथ, देश के साथ वो बहुत बड़ा धोखा होता है, और ये धोखा हर सरकार में हो रहा है, किसी एक सरकार में नहीं हो रहा है।
बिल्कुल।
लेकिन जब उसमें सरकार से जुड़ा कोई व्यक्ति दिखता है, चाहे वो आपका सहयोगी हो या आपकी पार्टी का हो, तो छवि ज्यादा खराब होती है, लोगों को ज्यादा बुरा लगता है।
बिल्कुल, और ये मामला केवल paper leak का, देखिए आप paper leak के मामले पर बात करते हैं तब आप युवाओं के भविष्य की बात करते हैं, लेकिन वो छोटे-छोटे बच्चे जो स्कूल जाते हैं, जो अभी कक्का बाड़कड़ी सीख रहे हैं, जिंदगी का ककहरा सीखना भी उन्होंने शुरू किया भी नहीं अभी, वो तो बहुत आगे की बात है। अगर उनकी फाउंडेशन ही खराब हो जाएगी तो फिर क्या होगा? मैं जिस खबर की तरफ इशारा कर रही हूं, उत्तर प्रदेश का ही ये पूरा मामला, जहां पर शिक्षक जो हैं उनको पहले इस बात के लिए पाबंद किया गया, एक नोटिफिकेशन जारी किया गया और ये कहा गया कि आपके डिजिटल अटेंडेंस अनिवार्य है। ये कोई बड़ी बात नहीं थी। अब शिक्षक है तो स्कूल तो जाना होगा, बच्चों को पढ़ाना होगा और स्कूल तो रोज जाना होता है, कम से कम मंडे टू फ्राइडे तो जाना ही होगा। अब स्कूल जाएंगे तो अटेंडेंस अपने आप लगेगी, लेकिन टीचर्स इसके विरोध में खड़े हो गए। अब टीचर्स की, के विरोध के जो कारण है वो कारण भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन मजे की बात यह है कि खबरें ऐसी आ रही है कि टीचर क्लास में मौजूद नहीं है, छोटे-छोटे बच्चे पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी के बच्चे क्लास में बैठकर क्या कर रहे हैं, खेल रहे हैं। क्यों? क्योंकि टीचर्स अवेलेबल नहीं है। ये तो छोटे-छोटे बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है और टीचर्स ये कह रहे हैं कि हम तो धरना देंगे, हम तो प्रदर्शन करेंगे। उनकी अपनी भी चिंताएं हैं, वो चिंताएं भी, लेकिन पहले, पहला पार्ट ये है कि ये छोटे बच्चे क्यों परेशान हों, उनकी शिक्षा क्यों बाधित हो।
मीनाक्षी जी देखिए, फिर मैं कह रहा हूं कि ये बहुत संवेदनशील मुद्दा है। प्राथमिक विद्यालय, प्राइमरी स्कूल्स, जहां से बच्चे की पूरी फाउंडेशन पढ़नी है। कई बार हायर एजुकेशन में आ, के चीजें संभालते हुए, कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन संभालते हुए या हायर एजुकेशन में बच्चों को देखते हुए ये लगता है कि सबसे ज्यादा अपघात इन बच्चों के साथ इनके फाउंडेशन के लेवल पे हुआ है। इसलिए आज वो हिंदी अंग्रेजी न लिख पाते हैं ठीक से, न बोल पाते हैं, उन्हें ठीक तरीके से गणित नहीं आती। ये जो समस्या है, और ये मैं ग्रामीण पृष्ठभूमि का हूं जहां ये प्राथमिक विद्यालय होते हैं, मैं कई प्राथमिक विद्यालयों को बचपन से ही बहुत माइन्यूटली ऑब्जर्व कर रहा हूं। पीछे कुछ दिनों में स्थितियां फिर भी सुधरी हैं नई टेक्नोलॉजी आने से कि हर चीज को उनको फोटो खींच के अपलोड करना है, लेकिन अभी भी जो प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षक हैं बड़ी संख्या में, हो सकता है बहुत सारे शिक्षक सुन के नाराज हो जाएं, बहुत सारे मेरे मित्र भी हैं प्राथमिक विद्यालयों में, लेकिन ये सच्चाई है कि वो जो छह घंटे उनको बहुत ठीक तरीके से परिश्रम के साथ उन बच्चों के भविष्य के लिए देना चाहिए, जिसके लिए वो सरकार से वेतन ले रहे हैं, वो नहीं देते। और अभी देखिए ये ये क्या इसमें समस्या है, हम लोग भी लगाते हैं अपनी नौकरियों में रहते हुए कि सवेरे नौ बजे सवा नौ बजे हम पंच करते हैं, छह बजे शाम को निकलते हैं तो हम पंच करते हैं। इसमें समस्या कहाँ है? अगर उनकी उनको सात बजे से लेकर तीन बजे तक या दो बजे तक विद्यालय पर रहना है तो रहना चाहिए, लेकिन इससे क्यों भाग रहे हैं? और बड़े मजबूत संगठन हैं उनके, उन संगठन संगठनों के माध्यम से ये दबाव बना रहे हैं।
मैं अभी एक संभल की खबर है जी, हम्म,
केवल दो परसेंट लोगों ने, मीनाक्षी, केवल दो परसेंट लोगों ने आठ जुलाई को, जिस दिन ये सत्र की शुरुआत हुई, अपना पंच किया है अपनी अटेंडेंस को, बाकी अट्ठानवे परसेंट टीचर्स ने नहीं किया।
वही हम्म,
ये बड़ा मुद्दा है और इसलिए उन बच्चों की नींव बहुत कमजोर हो जाती है। ये अक्षम्य है। इस देश में समाज का निर्माण शिक्षक ही करता है, इसलिए शिक्षक और डॉक्टर्स बिल्कुल वो है ही नहीं तब।
वो क्या ही निर्माण करेंगे, क्योंकि वो क्या करने में बिजी थे वो वो मैं बताती हूँ। अवधेश जी मसीह की बात यह संभल की खबर है, जहां डीएम ने जो प्राइमरी स्कूल के टीचर को स्कूल में पकड़ा और उनके मोबाइल की हिस्ट्री चेक की गई कि जनाब कर क्या रहे थे, तो घंटों तक कैंडी क्रश खेलते थे जनाब। सोचिए ये ये टीचर की मोबाइल हिस्ट्री क्या बताती है। 1.17 आवर्स यानी एक घंटा 17 मिनट उन्होंने क्या किया, कैंडी क्रश खेला, 26 मिनट फोन पर बात की, 17 मिनट Facebook चलाया, 11 मिनट गूगल क्रोम को दिए, 6-6 मिनट यूट्यूब, कभी कोई ऐप, कभी इंस्टाग्राम, कभी रील, कभी कुछ। अब शिक्षक अगर ये करेगा स्कूल में तो पढ़ाएगा कब?
देखिए, ये ये बहुत समस्या गंभीर है बिहार में भी और यूपी में भी। मैं यूपी पर बोलने से पहले आपको बताता हूं कि इस बार बिहार में शिक्षकों का एक
सर बिहार की तो मैं क्या ही बोलूं, एक रिपोर्ट हमने चलाई है और उस रिपोर्ट को मैंने ही कंडक्ट किया।
अभी उत्तर प्रदेश में ही रही है अवधेश जी।
नहीं नहीं, हम दोनों राज्यों में गए हैं स्कूलों में।
अरे छो, छोटे छो, स्कूल स्कूल के अंदर आ, वो चारा डला हुआ था और वहां पर मवेशी चर रहे थे और ऊपर लिखा हुआ था माध्यमिक बोर्ड।
तो, तो, तो बत, ये ये नरसिंह राव जी ने एक शुरू की थी उस समय कि भाई बच्चों को खाना मिल जाएगा तो शायद स्कूल में आएँगे, करेंगे, उसका कितना दुरुपयोग हुआ। लेकिन इस समय चुनाव में एक बड़ा मुद्दा यह था कि सरकार ने गर्मी की छुट्टी रद्द करके और ये कहा कि टीचर लोग जो है स्कूल में जाएँ और जो बच्चे कमजोर हैं उनको विशेष रूप से पढ़ाएँ। इसका पूरा विरोध था और शिक्षक संघ विरोध कर रहा था कि हम ऐसा क्यों करें, और जो वहां के शिक्षा सचिव थे जा रहे थे और ये महंगा पड़ने वाला था। कुछ चुनाव में अगर कुछ सीटें बीजेपी हारी है वहां या जनता दल यू, तो ये एक बड़ी चीज हो गई है। शिक्षक संघों का जो दायित्व था कि शिक्षक संघ शिक्षकों को प्रेरित करे कि वो शिक्षा की दृष्टि से काम करें, बच्चों का चूंकि मन बदलने का वो जो जो शिक्षक को देखते हैं, उनके हाव भाव व्यवहार उनसे सीखते हैं, वही हमारे देश का भविष्य होता है। प्राइमरी टीचर की सबसे बड़ी जिम्मेवारी होती है। हम सब लोग जो आज खड़े हैं उसमें प्राइमरी टीचर की बहुत बड़ी भूमिका रही है। तो शिक्षक संघ ने इस भूमिका के बजाय अपने को ट्रेड यूनियन में कन्वर्ट कर लिया। शिक्षक जो है, शिक्षक की बजाय जब अपने को सरकारी कर्मचारी मानते हैं और उस रूप में सरकार, सरकारी कर्मचारी की भूमिका नहीं निभाते, इसमें आप क्या उत्तर दे सकते हैं? अब इसका रास्ता तो यही है कि सरकार शिक्षकों की, की मीटिंग बुलाए, उनसे बातचीत करे, उनसे लंबे समय तक उनके साथ जो है चर्चा हो कि भाई इसमें हम क्या करें, बच्चे भविष्य है, आपकी जिम्मेवारी है। जिले जिले में इस प्रकार से सम्मेलन बुलाए जाए, उनके साथ समाज की चर्चा हो, यह आसान विषय नहीं है।
नहीं, लेकिन टीचर्स की भी तो देखिए, टीचर्स की भी तो लेकिन अपनी चिंताएं हैं। समीर जी, टीचर्स ये कह रहे हैं कि हमें भी तो दूसरे तीसरे काम में हमें लगा दिया जाता है।
टीचर तो बैठ के अपना वेतन जोड़ते हैं।
देखिए मीनाक्षी जी, अभी आप कैंडी क्रश की बात कर रहे थे कि टीचर खेल रहे थे, तो उससे शिक्षक ही नहीं खेलते, मुख्यमंत्री भी खेलते हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश भूपेश बघेल का आया था कि वो कैबिनेट की बैठक में दस मिनट
तो वो भी तो हार गए, कैंडी क्रश खेले निपट गए।
क्रश हो गया, कैंडी क्रश ने क्रश कर दिया।
सबको रोक के अपना कैंडी क्रश खेल रहे थे, तो बड़े नेता भी खेलते हैं। देखिए, शिक्षकों को हम जरूर आरोप लगा रहे हैं, बिल्कुल हम शिक्षकों को लेके हम बड़ा वो कह रहे हैं कि भाई शिक्षक का काम पढ़ाने का है, लेकिन ये सरकार की भी ड्यूटी है कि शिक्षकों को शिक्षक रहने दे।
चुनाव का हल्के में ले लिया था। <laughs> नहीं, खैर ये ऐसी कोई टिप्पणी से हमें बचना चाहिए। जी
अगर सरकार शिक्षकों को साल में बारह महीने में छह महीने दूसरे कामों में अगर इस्तेमाल करेगी तो शिक्षक कब पढ़ाएगा? वो गांव के अंदर स्थितियां देखी ना, मध्य प्रदेश में देखिए, छत्तीसगढ़ में, बिहार, उत्तर प्रदेश, मैं कह रहा हूं हिंदुस्तान के बीस से ज्यादा राज्यों में आप गाँव में स्कूलों की हालत देखिए, क्या बेसिक सुविधा है? वहाँ टॉयलेट नहीं है, पीने का पानी नहीं है, मैच नहीं है, ऊपर से धूप आ रही है, छत नहीं है, बच्चे किस हालत में पढ़ने जाते हैं? घर से कितने दूर शिक्षक पढ़ाने अगर जाता है वहां पर तो बच्चे पहुंच रहे हैं नहीं पहुंच रहे हैं, उन्हें बेसिक सुविधा है कि नहीं? अगर शिक्षक वहां पढ़ाने जा रहा है तो सरकार का दायित्व भी है कि वहां कम से कम बच्चों को बेसिक सुविधाएं मिले, शिक्षक को वहां पढ़ाने का माहौल मिले। और आप शिक्षक को सिर्फ टीचर के रूप में लीजिए, टीचर को टॉर्चर मत बनाइए। आप उसको पचास जगह लगाते हैं। मध्य प्रदेश के चुनाव में भी लोकसभा चुनाव थे, गांव के जितने शिक्षक थे सारे राजनीतिक दलों के कार्यकर्ता के रूप में प्रचार अभियान में लग गए थे। स्कूल डेढ़ डेढ़ महीने बंद रहे गांवों के अंदर कि शिक्षक फलाना एमएलए का प्रचार कर रहा है, शिक्षक फलाने सांसद का प्रचार कर रहा है। तो मुझे लग रहा है कि जब तक ये राजनीति का प्रभाव शिक्षक के ऊपर रहेगा आप सरकार जनगणना की काउंटिंग होती है तो शिक्षकों की ड्यूटी लगा दो, कोई दूसरा कार्यक्रम है शिक्षकों की ड्यूटी लगा दो, कोई मंत्री संतरी आ रहे हैं तो शिक्षकों की ड्यूटी लगा दो। आप शिक्षक को इनसे मुक्त रखिए, उनके प्राथमिक काम लगाइए कि आपको बच्चों को पढ़ाना है।
ये टीचर्स जो कह रहे हैं, एक, एक, हाँ,
और जो शिक्षक की नियुक्ति आपने की है वो कितने योग्य, इसकी आप परीक्षा लीजिए।
मैं इसी मुद्दे पर आ रही थी जो समीर जी कह रहे हैं,
अस्सी प्रति-, अस्सी प्रतिशत शिक्षक बेसिक छात्रों को पढ़ाने की जो क्वालिफिकेशन होगी उसमें पास नहीं हो सकते, तो उनकी आपने नियुक्ति कैसे की है?
टीचर्स ये कह रहे हैं ना समीर जी, हर्षवर्धन जी, टीचर्स ये कह रहे हैं कि दरअसल ये जो डिजिटल अटेंडेंस देने की ये मांग की गई है यही व्यवहारिक नहीं है, इसमें अव्यवहारिकता कहाँ पर है?
देखिए, अब व्यवहारिकता ये है कि अपने हिसाब से वो आएंगे, अपने हिसाब से जाएंगे। कोई पूछेगा तो वो कहेंगे कि शिक्षकों को अपमानित किया जा रहा है, शिक्षकों की गरिमा को तार तार किया जा रहा है। और ऐसा नहीं है, प्राथमिक शिक्षक सरकारी विद्यालय के बहुत अच्छे अच्छे इधर हैं जो नए लोगों में, जिन्होंने अपने विद्यालय की शक्ल सूरत बदल दी।
बदली।
अगर कोई कहे कि इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा नहीं है, प्राइवेट स्कूलों जैसा नहीं है, तो फिर भी अब ज़्यादातर जो प्राथमिक विद्यालय हैं वो ऐसा नहीं है। अब प्राथमिक विद्यालयों की स्थिति इतनी बेहतर हो गई है, यहां तक कि प्राथमिक विद्यालयों में प्रधानाचार्य के लिए झगड़ा इसीलिए होता है क्योंकि प्रधानाचार्य के पास वो फंड आएगा जो विद्यालय बनेगा। एक तो एक कि सरकार को भी कुछ चीजें सोचना चाहिए, ये मेरी समझ में नहीं आता, ये किसी भी नौकरी में नहीं समझ में आता, शिक्षा के मामले में तो एकदम नहीं समझ में आता कि किसी एक जिले का जिसका होम एड्रेस है उसके होम डिस्ट्रिक्ट में क्यों उसकी पोस्टिंग नहीं मिलेगी और नियरेस्ट पोस्टिंग क्यों नहीं मिलेगी।
जी। हम्म।
क्यों जरूरी है कि वो 70 किलोमीटर, 80 किलोमीटर या कई बार तो दूसरे जिले में जाए। अब लेकिन उसके आगे का सवाल है, अगर दूसरे जिले में नौकरी लग गई तो तुम क्यों भैया अपने होम डिस्ट्रिक्ट में पड़े हुए हो? हम लोग हैं ना, हम लोग अपना घर छोड़ के नोएडा आए ना नौकरी करने के लिए, बंबई रहे, देहरादून रहे, दिल्ली रहे, सब किया ना, या कोई भी जो कर रहा है। और इन सरकारी शिक्षकों को तो सबसे ज्यादा निश्चितता है, सबसे अच्छे पैसे मिल रहे हैं और सबसे ज्यादा सम्मान भी मिल रहा है। तो मैं ये कहूंगा कि डिजिटल अटेंडेंस का यह फैसला योगी सरकार का बहुत अच्छा निर्णय है, गलती से भी इस पर पीछे नहीं जाना चाहिए। योगी जी की प्रतिष्ठा ही तब तक है जब तक वो सुधार के कदम पीछे नहीं हटाएंगे, जब तक वो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म को पूरी ताकत के साथ लागू कराएंगे। और एक बड़ा वर्ग है जो इसीलिए योगी आदित्यनाथ को पसंद करता है, और जो उनकी समस्याएं हैं उसको चेक कीजिए। अगर 14 सीएल के साथ वो कह रहे हैं कि गर्मी की छुट्टियां उसका कुछ और सदुपयोग कीजिए, तो तय करिए कि गर्मी की छुट्टियों का कुछ सदुपयोग हो सकता है क्या, उनको हाफ डे की लीव दी जा सकती है क्या, कोई ऐसा तरीका निकाला जा सकता है क्या।
जी।
लेकिन डिजिटल अटेंडेंस हो, बच्चों कैसे परफॉर्म कर रहे हैं उसके आधार पर बोनस डिविडेंड देना शुरू कीजिए स्कूल वाइज, अपने आप सारे लोग ठीक हो जाएंगे। और फिर से कहूंगा, होम डिस्ट्रिक्ट में नियुक्ति दीजिए, वो कोई दरोगा नहीं है कि आप उनको हर बार हटाते रहोगे कि वो बड़ा पैसा कमा लेंगे।
जी। जी। जी।
वो शिक्षक हैं, उनको काम करने दिए, पढ़ाने का काम करने दीजिए।